Hello Everyone, तो कैसे हैं आप सब? आई होप आप सब बहुत अच्छे होंगे और उतनी ही अच्छे तरीकों से आप सभी लोगों की पढ़ाई चल रही होगी। तो आज का ये वीडियो बहुत खास होने वाला है क्योंकि आज के इस वीडियो में मैं आपके लिए लेकर आ चुका हूँ बी ए थर्ड ईयर, मतलब कि फाइनल ईयर एग्जामिनेशन 2024 english literature का पेपर सेकंड अभी आपके लिए मैं लेकर आ चुका हूँ, जो कि, अ, यहाँ पे twenty century literature in English पर आधारित है। यहाँ पे आप देख सकते हैं टाइम थ्री वर्ड्स, मैक्सिमम मार्क्स यहाँ पे दिया है सेवेंटी फाइव। तो चलिए शुरू करते हैं। यहाँ पे यूनिट वन से आया हुआ क्वेश्चन है, यहाँ पे आप देख सकते हैं। पहला दिया हुआ है write a short notes any two of the following topics in about, यहाँ पे दिया हुआ है थ्री हंड्रेड वर्ड्स ईच, मतलब थ्री हंड्रेड वर्ड्स ईच में यहाँ पे आपको लिखना है। यहाँ पे लिखा हुआ है the, the two words wars, और उसके बाद बी है द रशियन रिवॉल्यूशन, उसके बाद सी है द ग्रेट डिप्रेशन, उसके बाद दिया हुआ है डी, अ, मॉडर्निज्म, उसके बाद यहाँ पे ई दिया हुआ है new, uh, development in drama. Clear है। उसके बाद यह है यहाँ पे यूनिट टू से आपका क्वेश्चन आया हुआ है, यहाँ पे आप देख सकते हैं। अ, दूसरा answer any ten objective types question given below, दस का यहाँ पे आंसर देना है एनी का, ठीक है। उसके बाद ए है, यहाँ पे देख सकते हैं who wrote the, uh, prayer, uh, prayer for my daughter. उसके बाद बी दिया हुआ है who who wrote a poem in a waste land. उसके बाद write a full name of the poet, uh, Auden, ये आपको पूरा नाम वहाँ पे लिखना है। उसके बाद डी दिया हुआ है what the subjects matters of the Hawkins poetries, यहाँ पे आपको लिखना है। उसके बाद ई दिया हुआ है वा-, what pervades in a poetry of the Siegfried, यहाँ पे लिखना है सेशंस, ठीक है। उसके बाद एफ दिया हुआ है name the two war poets, यहाँ पे आपको लिखना है नेम दो पोएट्स का यहाँ पे नाम लिखना है। उसके बाद जी दिया हुआ है mention the, uh, period the world war, ये आप देख सकते हैं। उसके बाद एच यहाँ पे दिया हुआ है write a little of the poem written by the Louis, uh, Mar-, uh, Marcines, यहाँ पे आपको लिखना है। उसके बाद, अ, आई दिया हुआ है, अ, रिपोर्ट ब्रोक, यहाँ पे belonged to which group of poets, ये आपको बताना है। उसके बाद जे दिया हुआ है when was a sessions burn, ये ठीक है। उसके बाद के दिया हुआ है वे was, uh, Dylan Thomas influenced by the Welsh, uh, poetic tradition. उसके बाद दिया हुआ है L name any two, uh, poems of the Wilfred Owen, ये आपको बताना है। यूनिट थ्री से आया हुआ question three, exam, sorry examine the significance of the terraces in a waste world, sorry waste land. उसके बाद अथवा में दिया हुआ है उसी के discuss Wilfred Owen as a war poet. उसके बाद दिया हुआ है और में अथवा में यहाँ पे critically analysis sorry analyse significant sessions of poem feeling a steep sorry sleep, ये आपको बताना है। उसके बाद अथवा में दिया हुआ है उसी के write a note of the W H Auden of the modern poet. उसके बाद और में दिया हुआ है discuss of the report broke ग्लोफली ग्लोरी ग्लोरीफिड पैट्रिटिज्म पैट्रिटिज्म मतलब देशभक्ति के ऊपर <laughs> सॉरी। उसके बाद दिया हुआ है चौथा डिस्कस इधर Marlowe the Marlowe the Keats as a true hero of a heart a darkness. उसके बाद और में दिया हुआ है things fell apart in the struggle between change the tradition discuss, ये आपको बताना है। उसके बाद और में दिया हुआ है write in a note of the imagery in things fall apart. उसके बाद यूनिट वी है यहाँ पे देख सकते हैं पाँच, write in a note of the them of the death of the moth, यहाँ पे आपको लिखना है, और दे लॉस्ट चाइल्डहुड बचपन है यहाँ पे, ठीक है। उसके बाद उसी को मैं दिया हुआ है write in a short essay of the Graham Greene. उसके बाद रिमिस रिमी सॉरी रिमिनिसेंट एसे एसेइस्ट। उसके बाद दिया हुआ है यहाँ पे explain how the theme of the good V S evil was the developed in the play plea sorry पाई पाइमेशन सॉरी पाइमे पाइमेलेशन यहाँ यहाँ पे आपको लिखना है। उसके बाद और में दिया है उसी के आपका आखिरी write a note of the theme of the play waiting for the Godot. तो ये रहा आपका, यहाँ पे आप देख सकते हैं बी बी ए का थर्ड ईयर फाइनल ईयर का इंग्लिश लैंग्वेज का प्रश्न पत्र यहाँ पे रहा एग्जामिनेशन 2024 का। तो आप इसकी तरह बहुत अच्छे से करेंगे क्योंकि इसके आने के चांसेस बहुत ज़्यादा हैं। तो आई होप ये पूरा वीडियो आप लोग के लिए यूज़फुल रहा होगा, और यूज़फुल रहा तो अपने दोस्तों को भी शेयर करें और साथ ही साथ कमेंट करें। आपको भी किसी विषय की ज़रूरत होगी तो मैं उस पर वीडियो लाऊंगा। तो और अगर आप हमारे चैनल में नए हैं तो हमारे चैनल को Subscribe करें। तो मिलते हैं एक और यूज़फुल वीडियो के साथ में, तब तक के लिए धन्यवाद।